नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और आप सभी का Taza Ho Le With Riya में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हर सुबह मैं आपको रिफ्रेश करती हूँ। कल मैंने दिखाया था कि अरुणाभ कैसे एक उभरते हुए कलाकार बने, बिहार के होते हुए भी उन्होंने सभी मुश्किलों को पार कर कर वो मुकाम पाया जिसे पाना हम सबका सपना है। आज भी हम एक ऐसे ही पर्सनालिटी की बात करेंगे जो एंटरप्रेन्योर की दुनिया में, एंटरप्रेन्योरशिप की दुनिया में एक ऐसा मुकाम पा चुके हैं जो हम सब के लिए इंस्पिरेशन है, और वो भी पटना बिहार से ताल्लुक़ रखते हैं। उनका जन्म भी पटना बिहार से हुआ और बिहार में हुआ, पढ़ाई भी उन्होंने काफ़ी हद तक यहाँ किया की है। और भी डिटेल्स मैं आगे बताने जा रही हूँ, लेकिन उससे पहले ज़रा पूछ लूँ, ludo king के बारे में पता है क्या? आपने ludo king ऐप इंस्टॉल कर कर लॉकडाउन में नहीं खेला? झूठ मत बोलिएगा, क्योंकि हमें सब पता है। 100 मिलियन यूजर्स बने हैं ludo king के 2017 के रिकॉर्ड के अनुसार, लेकिन 2020 का रिकॉर्ड हम देखें तो 100 मिलियन नहीं, 200 मिलियन प्लस यूजर्स जो हैं इंडिया में अकेले हो चुके हैं। अब यह कोई बड़ी उपलब्धि से कम नहीं है। तो क्या आप ये नहीं जानना चाहेंगे कि यह ऐप यह ऐप किसने बनाया? इतना सिंपल सा ऐप, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि लूडो खेलना हमें खाली समय में कितना पसंद है, और लॉकडाउन में ये ऐसा काम किया कि भैया सबके एक मोबाइल फ़ोन में यह ऐप ज़रूर नज़र आया। चलिए हम आपको आज उनका नाम भी बता देते हैं, क्योंकि जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। विकास जायसवाल उनका नाम है। पटना बिहार में उनका जन्म हुआ। उन्होंने काफ़ी कुछ पटना से किया है, जिसके बारे में डिटेल आगे बताऊंगी, लेकिन उसके पहले आपको बताऊं कि इन्हें इनका इंटरेस्ट बचपन से वीडियो गेम्स और गेमिंग प्लेटफॉर्म्स में बहुत ज़्यादा रहा था, और गेमिंग पार्लर्स ये जाते रहते थे, वहाँ गेम खेलते रहते थे और सोचते थे कि क्या कुछ अपना किया जाए, कैसे गेम में अपना करियर बढ़ाया जाए। इन्होंने उसी पर काम किया। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ कि एक वक्त था जब ये खुद अपने हाथों से ग्रीटिंग कार्ड्स बनाकर लोकल शॉप्स में जाते थे ताकि वो उनका ग्रीटिंग कार्ड बेच सकें। उसके अलावा इनकी पढ़ाई की बात करें तो bachelors of engineering in in computer science इन्होंने किया है एमआईटी बुलंदशहर से, और साथ ही साथ इन्होंने अपने ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के साथ ही साथ यहाँ पटना में ग्राफिक डिज़ाइनिंग वगैरह के कोर्सेज भी लिए हैं। और अगर हम इनके वीडियो गेम की बात करें तो एगी बॉय, मारियो, इनमें से कुछ पॉपुलर वीडियो गेम्स इन्होंने स्टार्ट किया, या फिर आप बोले तो साथ मिलकर इन लोगों की कंपनी ने स्टार्ट किया। और इसके बाद पीसी कुवैत मैगजीन में गेम ऑफ द मंथ का खिताब मिला। Game of the month for July 2003 में इन्हें खिताब मिला। और एनिमेटिक ग्राफिक डिज़ाइनिंग, जैसे कि मैंने बताया, इन्होंने बैचलर्स को परस्यू करने के दौरान ही पटना में क्लासेस, स्पेशल क्लासेस लिए थे। 2004 में ये मुंबई चले गए, जहां इन्होंने टेक लीड के पद पर इंडिया गेम्स डॉट लिमिटेड में काम किया as a tech lead, technician lead. उसके बाद 2008 में इन्होंने क्विट कर दिया जॉब को और ये अपने प्लेटफॉर्म में लग गए कि कैसे गेमिंग की शुरुआत की जाए। और ढाई लाख के इन्वेस्टमेंट के साथ, सात इंसानों के इन्वेस्टमेंट के साथ, मतलब सात इंसान मतलब सात लोगों की टीम, ढाई लाख का इन्वेस्टमेंट के बाद इन्होंने अपना स्टार्टअप शुरू किया और ब्राउज़र गेम्स बेसिकली शुरुआत में ये लेकर आए। उसके बाद ये एंड्रॉयड और आईओएस के आईओएस के लिए भी गेम्स लेकर आए और ख़ास तौर से one online games dot com में इनके गेम्स देखने को मिले। अगर हम आगे की बात करें तो 2015 अक्टूबर में ludo king की शुरुआत हुई। एक्चुअली ऐप बनकर तैयार नहीं हुआ, आइडिया ludo king का जो है 2015 के अक्टूबर में इनके मन में आया कि क्योंकि इन्होंने देखा था कि बहुत सारे चेस के ऐप्स हैं और बाकी सारी चीज़ों के ऐप्स हैं, लूडो के ऐप्स बहुत पॉपुलर, बहुत अच्छा, बहुत क्वालिटेटिव कोई नहीं है। तो इनके दिमाग में आइडिया आया कि क्यों ना एक ऐसा बेसिक गेम लाया जाए जो सब खेल सकते हैं। चेस में थोड़ा दिमाग लगता है और ख़ासतौर से हम लोग में थोड़ा दिमाग का कमी होता है, लड़कियों की बात कर रही हूँ, नहीं होता है क्या? कमेंट करके बताइए। आगे बढ़ती हूँ। तो इनके दिमाग में ये आया और फिर ये स्नेक ऐप और लैडर गेम वगैरह देखकर इन्होंने सोचा कि चलो लूडो भी लूडो की भी शुरुआत की जाए और एक प्रोग्रामर और एक ग्राफिक डिज़ाइनर के साथ इन्होंने ludo king को लॉन्च किया। बहुत बड़ी बात है, केवल एक प्रोग्रामर और एक ग्राफिक डिज़ाइनर। इससे हमें पता चलता है कि एक ग्राफिक डिज़ाइनर की क्या वैल्यू होती है, एक प्रोग्रामर की क्या वैल्यू होती है और एक आइडिया की क्या कीमत होती है। इसीलिए कहा जाता है कि आइडिया की पूछ होती है, इंसानों की नहीं। आगे बढ़ते हैं। दिसंबर 2016 में यह लॉन्च हो गया, ludo king लॉन्च हो गया और 2017 के रिकॉर्ड के अनुसार एक सौ एक सौ बीस मिलियन यूज़र्स जो हैं केवल एक वर्ष में हो गए ludo king के, और उसमें से अकेला इंडिया में 100 मिलियन यूज़र्स थे। टॉप टेन रैंकिंग में अक्सर ludo king आता रहा और इनका सपना यही था कि टॉप टेन रैंकिंग में इनकी गेमिंग जो है वो आए, और ये आया और लॉकडाउन में और छाया, 200-300 मिलियन यूज़र्स बन गए इसके, और इस तरह से इनकी जर्नी रही। तो हम लोग बहुत लोगों के बारे में नहीं जानते हैं जो हमारे मिट्टी से संबंध रखते हैं और इतना आगे बढ़ चुके हैं। मेरा मकसद यही है कि इस प्रोग्राम के तहत हम आप लोगों तक वो जानकारी दें, उन लोगों के बारे में बताएं जो एक्चुअली में डिजिटल मीडिया में ग्राउंड पे बहुत काम कर रहे हैं। आगे में भी आगे भी मैं उन लोगों के वीडियोज़ आपको शेयर करूँगी, उन लोगों के बारे में बताऊँगी जो ग्राउंड लेवल पर अभी भी काम कर रहे हैं, जिन्होंने अभी शुरुआत भी की है। एक बिहारी के बारे में आगे वाले वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, उनका नाम ऐश्वर्या है और उनके बारे में अगले वीडियो में मैं चर्चा करूँगी। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो से जुड़ने के लिए। उम्मीद है मैंने आपको रिफ्रेश कर दिया होगा। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट छोड़ना मत भूलिएगा। और कमेंट से याद आया, लास्ट कमेंट मेरे वीडियो पे जिन्होंने किया है वो है बिहार जर्नल से, जिसमें उन्होंने मेरे को अप्रिसिएट किया। क्या अप्रिसिएट किया वो जाके आप खुद ही देख लीजिएगा। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया आपका हम मुझे अप्रिसिएट करने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना लास्ट ही मैं बोल रही हूँ, मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।